पर्यावरण और मानवीय अस्तित्व। स्टॉकहोम सम्मेलन में मानव जाति के भविष्य पर प्रदूषण के कारण मंडराते हुए खतरे के प्रति वैज्ञानिकों, बुद्धिजीवियों और समाज आंदोलनकारियों की चिंता सत्ता के केंद्र में पहुँच गई। पर्यावरण संरक्षण का मुद्दा सड़क से लेकर राजमहल तक चर्चा का विषय बन गया। प्रदूषण और प्रकृति विनाश को रोकने के लिए उत्साही समूह सरकारी कानूनों की चिंता न कर इसके खिलाफ सीधी कार्रवाई करने लगे। जब मैं जून 1982 ईस्वी में पहली बार स्टॉकहोम गया तो मेरे मित्र ईवो इलिस्टी मुझे उस स्थान पर ले गए, जहाँ भूमिगत रेलवे स्टेशन पर जाने के लिए मार्ग बनाने हेतु एक विशाल वृक्ष काटा जाने वाला था। इस वृक्ष को बचाने के लिए सारा नगर एक हो गया। एक ओर कानून से लैस सत्ता पक्ष था, जो विकास के लिए कुछ हो हल्ला करने वाले हुल्लड़बाजों को दबाने के लिए कटिबद्ध था। दूसरी ओर नागरिक मोर्चे में अवकाश प्राप्त सेनाध्यक्ष, न्यायाधीश जैसे कई संभ्रांत लोग थे। मजबूर होकर सत्ता पक्ष को झुकना पड़ा। स्टॉकहोम के लोग बड़े गौरव के साथ आगंतुकों को ये पेड़ दिखाते हैं। ये उनकी विजय का प्रतीक है। गौरव गाथा के इतिहास का एक स्वर्णिम पृष्ठ है। उनकी यह विजय स्टॉकहोम में पहला विश्व सम्मेलन बुलाने का कारण बनी। विश्व का दूसरा देश जर्मनी है, जिसने पर्यावरण के मुद्दों को लेकर कई जन आंदोलन किए। जंगल काटकर सड़क बनाने, हवाई अड्डे का विस्तार करने आदि के विरोध में सरकार को आंदोलनकारियों का सामना करना पड़ा। फ्रैंकफर्ट में विश्व के सबसे महत्वपूर्ण हवाई अड्डे का अमेरिकी दबाव में सरकार विस्तार करना चाहती थी। सारा विश्वविद्यालय ही विरोध में खड़ा हो गया। विद्यार्थी निर्माण स्थल पर डट गए। बर्लिन में सरकार समुद्र तट को जोड़ने वाली एक सड़क बनाना चाहती थी, पर इससे सघन वन नष्ट हो रहा था। युवकों ने वहाँ डेरा डाल दिया। फलतः सरकार को सारी सड़क के क्षेत्र को कंटीले तार की ऊँची बाड़ों से घेर कर ही ये काम करना पड़ा। पेड़ों की कटाई के सवाल को लेकर तो कोलंबिया, संयुक्त राज्य अमेरिका के पश्चिमी भाग और मलेशिया में कई स्थानों पर आंदोलन हुए। पर्यावरण की रक्षा के लिए ग्रीन पीस जैसे जुझारू दल का प्रादुर्भाव पर्यावरण रक्षा के आंदोलन में एक ऐतिहासिक घटना है। करो या मरो जैसे जुझारू दल ने संहारक सामग्री ले जाने वाले जहाजों तक का पीछा किया। भारत का चिपको आंदोलन सबसे पुराना और ज़मीन से जुड़ा हुआ शहरी सभ्यता के प्रभाव से दूर, हाशिए पर रहने वाले गरीब ग्रामीणों का आंदोलन था। अपनी कार्यशैली और निहित विचार की दृष्टि से उसका ऐतिहासिक महत्व है। इस आंदोलन का घोष वाक्य क्या है जंगल के उपकार? मिट्टी, पानी और बयार। मिट्टी, पानी और बयार, ज़िंदा रहने का आधार। आज यह वाक्य विश्व के करोड़ों लोगों की ज़ुबान पर है।
जहाँ सीधी कार्रवाई के आंदोलन ज़मीन पर पर्यावरण की लड़ाई लड़ रहे थे, वहाँ हरित दलों का अभ्युदय हुआ और जर्मनी में तो सत्ता में भी उसकी हिस्सेदारी हुई। पर्यावरण मंत्रालय तो सभी देशों में बने। प्रारंभ में तो इन मंत्रालयों को इतना महत्व दिया गया कि भारत जैसे कई देशों में स्वयं प्रधानमंत्री ने इस मंत्रालय का कार्यभार संभाला। सन 1980 ईस्वी में श्रीमती इंदिरा गांधी भारत की प्रथम पर्यावरण मंत्री थी। धीरे धीरे इन मंत्रालयों का अवमूल्यन होने लगा और कई देशों में तो वे पर्यावरण की रक्षा के बजाय पर्यावरण के हरास के कारण बन गए। इस दिशा में 80 के दशक में जो कदम उठाए गए, उनमें से जुझारू संगठनों को सरकारी सहायता पर जीवित रहने वाले गैर सरकारी संगठन यानी एनजीओ बना दिया। मुख्य कार्यकर्ताओं को सरकारी समितियों में शामिल कर लड़ाकुओं को दरबारी बना लिया। धनी देशों को यह खतरा निरंतर बना रहता है कि कहीं गरीब देशों में ऐसे स्वतंत्र जन आंदोलन खड़े ना हो जाएँ जो व्यवस्था परिवर्तन की बात करने लग जाएँ। अतः उनकी सरकारों ने अपने देश के बड़े गैर सरकारी संगठनों के माध्यम से मुक्त हस्त से गरीब देशों के ऐसे संगठनों को सहायता बांटनी प्रारंभ कर दी, जिससे सुविधा भोगी बन जाने से उनकी तीव्रता कम हो सके। जिन योजनाओं, वृक्षारोपण, जन स्वास्थ्य, साक्षरता, जलग्रहण क्षेत्र संरक्षण आदि के लिए उन्हें सहायता दी जाती है, वे भी तो सरकारी विकास कार्यों की तरह विकास कार्य ही हैं, जिन पर ऊपर से पर्यावरण का मुलम्बा चढ़ा हुआ है। क्योंकि झगड़ा तो विकास की गलत दिशा के कारण पर्यावरण की क्षति से शुरू हुआ था, इसलिए विकास और पर्यावरण पर बहस चली और उसकी परिणति हुई सतत विकास यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट के नारे में। रियो के सम्मेलन में इसे जागतिक मान्यता मिल गई। अतः सरकारी तौर से उसके बाद सारे विकास पर सतत यानी सस्टेनेबल का रंग चढ़ गया। अब संघर्ष की आवश्यकता नहीं। यह तो हुई लीपापोती। वास्तव में तो विकास की मौजूदा अवधारणा को ही पुनः परिभाषित करने की आवश्यकता है। सातत्य विकास का पहला लक्षण है। आज खनिज और धातुओं, जल, जंगल, ज़मीन जैसे संसाधनों की अंधाधुंध लूट के आधार पर खड़ी आर्थिक वृद्धि को मंजिल मानने वाला विकास कितने दिन टिकने वाला है। विकास का दूसरा लक्षण है, इससे दूसरे जीवधारियों को क्षति नहीं पहुंचनी चाहिए, क्योंकि सारा जीवन परस्परावलंबी है। जैविक विविधता का हरास तो आज भी परंपरागत विकासवादियों की गंभीर चिंता का विषय बन चुका है। यह तो दूर का सपना है कि विकास का लाभ सबको समान रूप से मिलना चाहिए और इसकी शुरुआत सबसे नीचे वाले अंत्योदय से होनी चाहिए। आज का विकास तो गरीब और अमीर के बीच की खाइयाँ चौड़ी करते हुए कुलांचे मार रहा है।
अब विकास ने इस धरती को इतना प्रदूषित और विपन्न बना दिया है कि प्रकृति द्वारा प्राणी मात्र को ज़िंदा रहने के लिए दी हुई प्राणवायु ही जहर बन गई है। जीवन संचार करने वाले तत्वों के बजाय विकिरण का खतरा पैदा हो गया है। पानी का भयंकर प्रदूषण ही नहीं हुआ है, बल्कि पानी की कमी भी हो गई है। औद्योगिक सभ्यता हमारे हाथ में तो आकर्षक पैकेटों में उपभोग की वस्तुएँ रख देती है, लेकिन हमारी आँखों के सामने दूर नदियों में विष छोड़ जाती है, वायु में जहर घोल जाती है। इसी प्रकार रात को दिन बनाने वाली बिजली, अपने उत्पादन केंद्र में पैदा करने वाले विकिरण के खतरे, वायुमंडल में कार्बन घोलने या बाँध बनाकर उपजाऊ धरती पर जंगलों को डुबाकर लाखों लोगों को उजाड़ने की घिनौनी करतूतों की कहानी पीछे छोड़ जाती है। कहा जाता है कि विकास के कारण ही तो यह संभव है कि प्रति व्यक्ति आयु दर में भारी वृद्धि हुई है, अवश्य ही हुई है, पर यह सब दवाइयों के चलते फिरते पुतले मात्र हैं, जिनकी जीवन शक्ति का निरंतर हरास हो रहा है। केवल मानव ही नहीं, प्राणी मात्र के लिए ज़िंदा रहने का खतरा पैदा हो गया है। अतः अब मूल सवाल अस्तित्व और विनाश का है। क्या हम एक प्रजाति के रूप में ज़िंदा रहना चाहते हैं या हमेशा हमेशा के लिए सामूहिक गति की ओर बढ़ना चाहते हैं? जिन लोगों को पर्यावरणवादी या पर्यावरणविद कहकर खुश किया जाता है, उन्हें दृढ़तापूर्वक कहना चाहिए, हम विद और वादी कुछ नहीं, हम तो मौत की ओर धकेलने वाली शक्तियों के खिलाफ उस मूक बहुमत को संगठित कर ज़िंदा रहने के लिए लड़ने वाले हैं। लड़ाइयाँ व्यवस्था के साथ जुड़कर नहीं, उसके खिलाफ तनकर खड़े होने और लक्ष्य की प्राप्ति तक डटे रहने से जीती जाती है।